हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो माई चैनल और मैं हूं भार्ती आज आपके लिए लेकर आई हूं दो बहुत ही प्यारे से डियाई वाई बिल्कुल पुरानी चीज़ों से जो कि हम अपने गार्डन में इस्तिमाल करते हैं कुछ ऐसे चीज़े होती हैं जो काफी डेमेज हो को पता चलेगा कितना डिफरेंस होता है अगर हम एक चीज जो है विदाउट पेंट और उसके बाद अगर हम उसको पेंट करें तो उसका एक अलग ही लुक निकल कर आता है इस तरह से कभी भी ऐसी चीज़ों को फेंगने का सोचने से पहले इस तरह से इस्तिमाल करना जरू इसके बाद में इसको मिक्स करूंगे अच्छे से और हम इसको पहले चेयर पर लगाएंगे यह पुरानी है काफी चेयर किसी की हमारे घर में पड़ी हुई थी तो बारिश में इस तरह से मेरी मदर जो है इस पे प्लांट और रखती थी तो यह एक काड़ बोड है जिसका र एक सी टाइब बन जाएगी लेकिन मैं इस पर अकोंगी प्लांट तो देखिए इस तरह से पेंट करने के बाद इसकी लोग बिल्कुल चेंज हो गई है लेकिन यह थोड़े से तूटे हुए है इसलिए थोड़े से आनिवन लगरे हैं आगे से लेकिन पेंट करने के बाद इतनी नजर नहीं आएंगे इस तरह से देखिए मैं इसको paint कर दूँगी आप चाहो तो double code भी कर सकते हूँ लेकिन ये single code में ही इसका जो color है काफी उभर के देखिए आया हुआ है इसी तरह से जो stand है ये वाला इस पर भी मैं paint कर दूँगी ये दुकानों पर पड़ा हुआ होता है कोल्डिंग बगारा बोटल्स रखने के लिए कंपनी की तरफ से बिलता है और ये देखिए पैंजी है प्लांट से कुछ जिसकी हमने शॉपिंग की हुई थी गैलेट डूला है और इस तरह से देखिए चार-पांच प्लांट है इनको हम लगाएंगे प्लांटर्स में जो की प्लांटर्स भी काफी करफूल और खूपसूरत है दिखिए इनमें मैंने नीचे इस तरह से होल निकाल के ठिक्रियां रख दी है चार से पांच होल इसमें दिखिए किये हुए है और इस तरह की क्वालिटी ये काफी अच्छे 200 का एक प्लांटर है तो इसमें हम लगाएंगे पैंजी के प्लांट तो तीन हमने आज नर्सरी से खरीदे हैं दिखिए कितने खूपसूरत से हैं और ये इच प्लांट 30 का मिला है लेकिन अब भी जो फोर्थ वन इसमें मैं यलो एड़ करूंगी वो 25 का था तो चार मैं इस तरह से कॉर्नल में लगा दूँगी क्योंकि अभी काफी चोटे-चोटे हैं तो जैसे ही थोड़ी सी ये भर जाएंगी वैसे तो ये अगर इसमें भी रहने दे तो काफी अच्छी लगेगी ये दिखिए इस तरह से मैंने इसमें डाइंथस लगाया है और ये स्टॉक है दो एक वाइट और एक पिंक कलर की बाकी सारे इसमें डाइंथस हैं और एक कैलेंडूला का प्लांट लगाया हुए है ये सारे जो है मेरी मदनी सीट से ग्रो किये हुए है और दिखिए इस तरह से कैलेंडूला ये एक और वराइटी है पिटूनिया है जो और लेडी लगे हुए थे तो इस तरह से मैंने टैरस पे इसको प्लेस कर दिया है तो फ्रेंड्स आप लोगों को आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको थोड़ी सी भी इसमें मेरी क्रेटिविटी लगती अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मीलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार